तो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में bihar civil court peon के लिए यहाँ पर चक्षु पब्लिकेशन का दूसरा मॉडल प्रैक्टिस सेट देखने वाले हैं। हिंदी विषय का देखेंगे, टोटल जो है आपको 35 प्रश्न इसमें रहेगा। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए एक एक प्रश्न को बारीकी से अध्ययन करते हैं। पहला प्रश्न है, देखिए दिया है यहाँ पर कि अनेकार्थी शब्द दिए गए हैं, एक शब्द एक अर्थ शब्द के साथ लिखा है, दूसरा अर्थ बताना है। मतलब कि प्रमेत का जो एक अर्थ होता है स्वेच्छाचारी होता है और दूसरा इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा होता है। तो देखिए प्रमेत का जो एक होता है स्वेच्छाचारी और दूसरा होता है उन्मत्त। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि कनक का मतलब होता है धतूरा और एक और अर्थ इसको बताना है कि कनक का मतलब इन चारों में से किसका एक अर्थ होता है। तो देखिए कनक का मतलब एक धतूरा होता है और दूसरा होता है सोना। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। सोना जो गोल्ड वाला होता है वही सोना यहाँ पर होता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि तद्भव शब्द को पहचान कीजिए। देखिए इन चारों में से आपको बताना है कि तद्भव शब्द कौन सा है। तत्सम और तद्भव पर जल्द ही मैं ट्रिक वाला वीडियो लेकर आने वाला हूं। देखिए तत्सम पहचान लीजिएगा तो तद्भव आसानी से पहचान में आ जाएगा। देखिए तत्सम पहचानने का तरीका यही है कि किसी भी शब्द में अगर अगर अर वाला ये न आ जाए गणेश जी वाला, और श्रृंगार वाला श्र आ जाए, और यहाँ पर क्री वाला यहाँ पर क्री आ जाए र, तो समझ जाइएगा वहाँ पर जो है तत्सम होगा। ये तीन जो आपको दिख रहा है तो देखिए इसमें जो है प्रांगण में न आ गया है तो ये तत्सम हो गया। आश्रम में यहाँ पर श्र आ गया है, यह भी तत्सम हो गया। यहाँ पर उद्रेक आ गया है, यहाँ पर देखिए री आ गया है, यह भी जो है तत्सम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर बचा ऑप्शन नंबर ए प्यास, तो यही जो है आपका तद्भव हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों तो है तत्सम हो गया, तो बचा यही है, तो ये जो है तद्भव हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि काली घाटा का घमंड घाटा उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है। तो देखिए काली घाटा का घमंड घाटा, जब एक ही शब्द बार बार इसमें आ जाए, किसी भी पंक्ति में जब एक ही शब्द बार बार आए, जैसे घाटा और घाटा दो बार आया है, तो वहाँ पर जो है यमक अलंकार होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यमक अलंकार होता है। अलंकार पर भी हमने एक वीडियो बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। देखिए बोला है कि चाकू शब्द का बहुवचन क्या होगा। तो देखिए चाकू शब्द का जो बहुवचन होता है वह होता है चाकुओ। ठीक है, चाकुओ ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट यहाँ पर कॉमन एरर से है, आपको बताना है कि इसमें किस भाग में त्रुटि है। देखिए बोला है कि मुझे कल दो किलो लीची खरीदनी है, कोई त्रुटि नहीं है। देखिए यहाँ पर आप देखिएगा इस वाक्य में तो कहीं पर भी त्रुटि नहीं है। मुझे कल दो किलो चीनी खर, लीची खरीदनी है तो कोई त्रुटि नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अपने अपने किताबें बस्ते में डाल लो, आपको बताना है कि इनमें कहाँ जो है त्रुटि है। तो देखिए अपने अपने किताबें नहीं होता है, अपनी अपनी किताबें होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए में जो है गड़बड़ है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें तो रीत्यानुसार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो रीत्यानुसार शब्द का जो संधि विच्छेद होता है वो रीति अनुसार होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर अगर बात किया जाए पंकज किसका पर्यायवाची है, पर्यायवाची पर भी हमने एक वीडियो बना दिया है। तो पंकज का पर्यायवाची कमल होता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित विकल्प में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। जैसा कि हमने आपको बताया कि अ वाला न आ जाए, सिंगार वाला स्र आ जाए और क्री यहाँ पर आ जाए या यहाँ पर ऐसे वाला र आ जाए, ठीक है, तो वहाँ पर कौन सा होगा, तत्सम होगा। तो देखिए यहाँ पर जो है इसमें क्री आ गया है, यहाँ पर निकृष्ट, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तरीका यही होता है तत्सम पहचानने का, और नहीं तो मैं जल्द ही वीडियो लेकर आने वाला हूँ तत्सम और तद्भव पहचानने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो बोला है कि आपको इसमें मुहावरा बताना है, मुहावरे का सही अर्थ चुनकर यहाँ पर बताना है। ऊँट के मुंह में जीरा, अब ऊँट के मुंह में छोटा सा जीरा डालिएगा तो देखिए यहाँ पर आपको चुनना है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, बहुत अधिक खाने वाले को बहुत कम देना, ठीक है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कि जूता चाटना मुहावरे का क्या अर्थ होता है, तो जूता चाटना मुहावरे का जो अर्थ होता है वह होता है खुशामंद करना। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर कारक से संबंधित प्रश्न है और ये प्रश्न काफ़ी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे लोग इसमें फंस जाते हैं। देखिए दिया है कि वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में कौन सा कारक है। देखिए वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में आपको जो है यहाँ पर अधिकरण देखने को मिलेगा, अधिकरण कारक। अब अधिकरण कारक इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर जो है समय का बोध हो रहा है, जब भी क्रिया से समय का बोध हो वहाँ पर अधिकरण कारक होता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन की बात किया जाए, उदय शब्द का विलोम शब्द छाटिए। उदय का विलोम क्या होगा, सूर्य उदय। सूर्य उदय का विलोम क्या होगा, सूर्य अस्त हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्य काल है? भविष्य काल आपको फ्यूचर बताना है। देखिए तो इसमें ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा भविष्य में, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है यहाँ पर दिया है कि रिक्त स्थान को भरना है, माता को डैश, तो माता को क्या होता है फ्रेंड्स? प्रणाम। ठीक है, माता को प्रणाम, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अगर क्वेश्चन की बात करें तो रिक्त स्थान से ही है और इसमें बोला है कि ऐसा व्यक्ति जिसके आने का दिन और समय पहले से निश्चित न हो कहलाता है। तो ऐसा व्यक्ति जिसको आने का दिन और समय पहले से निश्चित नहीं हो उसको अतिथि बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर है स्वच्छ शब्द का पर्यायवाची बताना है। तो स्वच्छ का पर्यायवाची क्या होता है? निर्मल होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर कि शुद्ध वाक्य का चयन करना है, चार वाक्य दिया हुआ है, आपको बताना है कि कौन सा वाक्य इसमें शुद्ध है। देखिए पहला जो यहाँ पर वाक्य है वो एक महिला विद्वान थी। तो देखिए महिला यहाँ पर स्त्रीलिंग है और इस विद्वान का स्त्रीलिंग यहाँ पर होना चाहिए, विद्वान का विदुषी होता है स्त्रीलिंग। तो यहाँ पर देखिएगा ये जो है गलत हो गया है और यहाँ पर देखिएगा वह एक विदुषी महिला थी, तो यहाँ पर जो है आपको सही दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट वही है कि आपको चुनना है, चार यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें से आपको बताना है कि कहाँ जो है सही है, कौन सा इसमें ऑप्शन। तो देखिए इसमें जो ऑप्शन नंबर ए जो है वह प्रमाण सहित अपनी बातें बताएगा, ये जो बात सही है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन देख लेते हैं। बोला है कि निम्नलिखित वाक्य के लिए एक शब्द चुनिए, किसी की सहायता करने वाला। तो किसी की भी सहायता करने वाला है उसको बोला जाता है सहायक, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि भला चाहने वाला, तो भला चाहने वाले के लिए एक शब्द यहाँ पर हितैषी होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। यहाँ पर बोला है कि जो वाक्य में मोटे शब्द छपे हैं उसमें शुद्ध वर्तनी कौन सी है। देखिए यहाँ पर यही जो है मोटा वाला है अत्यधिक, इसमें आपको बताना है अत्यधिक जो है गलत तरीके से लिखा है, आपको इन चारों में से कहाँ आपको किस ऑप्शन में अत्यधिक सही लिखा है ये बताना है। तो ऑप्शन नंबर ए देखिएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर है कि अँखिया हरि दर्शन की भूखी कैसे रहे रूप रस राशि ए बितिया सुनी रुखी, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा रस है। तो देखिए यहाँ पर बोला है कि अँखिया हरि दर्शन की भूखी यानी वियोग में है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वियोग श्रृंगार रस। ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है कि विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा। तो विद्वान शब्द का जो स्त्रीलिंग होगा वह होगा विदुषी, जैसा हमने ऊपर चर्चा किया। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अगर क्वेश्चन की बात करें तो देखिए गद्यांश से तीन क्वेश्चन है और उसके बाद हिंदी ग्रामर से ही है, तो चलिए उसको भी बना लेते हैं।
तो देखिए ये 26 और 27 और यहाँ पर 28 नंबर जो है ये गद्यांश से क्वेश्चन है, गद्यांश पढ़ना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए बोला है कि कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा क्या होगा। तो कपटी मित्र के लिए सही मुहावरा आस्तीन का सांप होता है, ठीक है, आस्तीन का सांप मतलब कपटी मित्र। नेक्स्ट यहाँ पर है कि इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द बताना है। तो देखिए जो इंद्रियों को जीत लेता है उसको बोलते हैं जितेंद्रिय, ठीक है, जैसे में गौतम बुद्ध, ठीक है फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। पवन संधि का, पवन का संधि विच्छेद आपको बताना है। तो पवन का जो संधि विच्छेद होता है वह होता है पो प्लस अन, पो प्लस अन होता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर इसमें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर अगर क्वेश्चन की बात करें तो इत्यादि शब्द में कौन सी संधि है। तो हमने संधि में आपको बताया है कि जहाँ पर भी य आ जाए और उससे पहले कोई आधा वर्ण आ जाए तो वहाँ पर यन संधि होता है, ठीक है। संधि का ट्रिक वीडियो हमने बना दिया है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर जो क्वेश्चन है कि नाक रगड़ना का क्या अर्थ होता है। तो नाक रगड़ना किसी के गोर पर गिरना, तो इसको बोला जाता है दिन पूर्वक प्रार्थना करना, ठीक है, किसी के पैर पर गिरना, दिन पूर्वक प्रार्थना करना। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर उन्मूलन का विलोम क्या होगा। तो उन्मूलन का विलोम जो है रोपण होता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है अति अति सुधो स्नेह का मार्ग है किसकी पंक्ति है। तो ये जो पंक्ति है घनानंद की है, घनानंद। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।